एपिसोड की स्टार्टिंग होती है, ये फिल्म पता पड़ता है उसकी एक्स गर्लफ्रेंड शीचुन को एक बंदे ने मार दिया है जिसका नाम है वेंग मैंगजी। ये नाइन मैन फैमिलीज में बिलोंग करता है और इसको गॉडेस ऑफ जस्टिस ऑफिशियली तौर पर किसी भी तरह की सजा नहीं दे सकती। यह पता चलने पर यिफली को बहुत गुस्सा आने लगता है। वो खुद से बदला लेने की सोचता है। इसी टाइम पर उस जगह पर कुछ बंदे पहुंच जाते हैं जो कहने लगते हैं, क्या तुम गु कुनशन हो? हमें यहाँ पर नाइन फैमिलीज ने भेजा है। उनका कहना है हम यहाँ पर आकर तुम्हें मार दें। इस टाइम पर यिफली तो पहले ही बहुत गुस्से में होता है। वो जैसे ही इनकी बात सुनता है वो शेन से कहता है, शेन अब तुम बताओ मुझे क्या करना चाहिए? क्या अब अगर मैं इन ह्यूमंस को मार दूंगा तो क्या ये मेरे लिए गलत होगा? शेन कहता है, नहीं ये गलत नहीं होगा, ये हम पर अटैक करने के लिए आए तो अब हम जो कुछ भी करेंगे वो सब कुछ हमारी प्रोटेक्शन के लिए होगा, इसके लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। भले ही तुम एक घोल हो लेकिन फिर भी अपने आप को बचाने के लिए मैं तुम्हें रोक नहीं सकता हूँ, बल्कि इस काम में तो मैं भी तुम्हारी मदद करूंगा। जगह तो शेन अपनी तलवार बाहर निकल लेता है, उसकी बॉडी के अंदर से भी मर्डर और बाहर निकलता है। इसे देखने के साथ ही ये सारे बंदे शेन को प्रोटेक्ट कर देते हैं और शेन एक ही झटके में इन सभी को खत्म कर देता है। शेन जिसने बड़े बड़े मॉन्स्टर से फाइट की है उसके लिए इन छोटे मोटे इंसानों को खत्म करना ज्यादा मुश्किल नहीं होता। एक ही सेकंड के अंदर ये सारे के सारे मारे जाते हैं। इन्हें मारते हुए वह कहने लगता है, तुम्हें क्या लगता है अब इसके आगे तुम्हें क्या करना चाहिए? अपने हार्ट से पूछो, जो भी तुम्हारे करने का मन करे वो तुम कर सकते हो, लेकिन कुछ भी करने से पहले तुम खुद ही ये सोच लेना जो कुछ भी तुम कर रहे हो क्या वो सही है। ये सुनकर ये सोचने लगता है कि उसे क्या करना चाहिए। तभी उसे लगातार अपनी एक्स गर्लफ्रेंड की ये सारी बातें याद आने लगती है जो टाइम उसने उसके साथ बिताया था, और इसके अलावा ये फिली के पास में जितनी भी यादें होती है वो सब की सब उसे याद आती है, जिसे याद करते हुए उसका गुस्सा और ज़्यादा बढ़ने लगता है। और फाइनली ये इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेता है कि उसे सच में वेंग मैंगजी से अपना बदला लेना है। वो शेन को बताता है कि वो वेंग मैंगजी को इतनी बुरी तरह टॉर्चर करेगा जितना टॉर्चर उसने शी जुन को किया था, और इस बार अगर कोई भी उसे रोकने की कोशिश करेगा तो उसे भी अलग से सजा मिलेगी। यही कहते हुए ये फिली वेंग मैंगजी को मारने के लिए तुरंत ही वहां से निकल पड़ता है। वो जोर से उछलता है और आसमान की ऊंचाई में कहीं दूर ही निकल जाता है। यहाँ पर इस घोल की स्पीड और इस गुस्से को देखकर सब लोग को भी चौंक जाते हैं। सबको पता होता है कि अब वेंग मैंगजी की बहुत बुरी शामत आने वाली है। इसी टाइम पर गॉडेस ऑफ जस्टिस अपनी पूरी बात को रिपीट करती है। वो कहने लगती है, एक बहुत बड़ी बात है जो कि मैं तुम्हें बताना भूल गई हूँ। जो ये वेंग मैंगजी है ये इस टाइम पर हमारी कंट्री की पार्लियामेंट में है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई सिक्योरिटी होती है। उस पार्लियामेंट के अंदर वो अपनी स्पीच दे रहा है। अगर वहां पर ये फिली ने उसके साथ में कुछ भी करने की कोशिश की तो बहुत बड़ा पंगा हो जाएगा। उस जगह पर बहुत सारे मार्शल सेंट है, वो सब के सब उसे रोकने की कोशिश करेंगे। शेन कहता है, ये इसका मतलब वो सब के सब अब मारे जाने वाले हैं, ये तो बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा, मुझे जाकर यिफिली की मदद करनी चाहिए। उस जगह पर जब यिफिली अटैक करेगा तो सबको पता चल जाएगा कि एक गोल ने उनके ऊपर अटैक किया है। अगर उस टाइम पर मैंने उसकी मदद करने की कोशिश की तो सबको ये लगेगा कि मैं गु कुंचन एक घोल की मदद कर रहा हूँ। अगर ऐसा हुआ तो सिचुएशन और ज़्यादा खराब हो सकती है, इसलिए उस जगह पर मैं खुद को छुपा के रखूंगा। कैसा रहेगा? गॉडेस ऑफ जस्टिस इस जगह पर जिफली का जो आर्मर है अब वो समन कर लीजिए। शेन के इतना करने के साथ ही गॉडेस ऑफ जस्टिस उस जगह पर सेलेक्टिंग क्राउन के इस आर्मर को लेकर जाती है। शेन तुरंत ही उस आर्मर को पहनते हुए कहने लगता है, अब टाइम हो चुका है स्कल्पटिंग क्राउन सही मायनों में सभी लोग के सामने आए और सबके सामने एक बहुत ही अच्छी हीरो वाली इमेज बनाए। यहाँ से हम इस पार्लियामेंट का सीन देखते हैं, जहाँ पर काफी सारी भीड़ आई हुई है। ये पार्लियामेंट के अंदर एक बहुत ही शानदार से इवेंट हुआ हुआ है, जहाँ पर सामने की तरफ एक स्टेज है जिसके ऊपर एक बंदा खड़ा होकर बोलने लगता है, मैं हूँ वेंग माजी। जैसे ही ये बंदे तक कहता है, सामने की तरफ जितनी भीड़ होती है वो जैसे एकदम पागल हो जाती है। ये सारे सारे वेंग माजी को सुनने के लिए आए हैं और ये सबके सब उसके बहुत बड़े फैन हैं, क्योंकि वेंग मांगजी ने सबके सामने अपनी एक बहुत शानदार इमेज बना रखी है। सबको लगता है वेंग मांगजी बहुत ज्यादा अमीर, बहुत शानदार, सभी लोगों की मदद करने वाला, औरतों की रिस्पेक्ट करने वाला इंसान है। यहाँ पर स्टेज के ऊपर खड़ा होकर ये औरतों के बारे में बात कर रहा होता है कि किस तरीके से उन्हें ज्यादा से ज्यादा रिस्पेक्ट देनी चाहिए और किस तरीके से पॉलिटिक्स के अंदर औरतों को जितना हो सके उतना आगे आना चाहिए। इस सब के बाद में ये वुमेन राइट्स के बारे में बात करने लगता है। इसी टाइम पर ये फिली इस जगह पहुंच जाता है। वो वेंग मांझी के एकदम पीछे खड़ा हुआ है, कोई भी उसे यहाँ पर तो देख नहीं पाता। वो एकदम से उसे कहने लगता है, तुम बात करोगे वुमेन राइट के बारे में, इस तरीके के स्लोगन तुम्हारे मुंह से अच्छे नहीं लगते। ये सुनकर वेंग मांझी बहुत घबरा जाता है। वो तेजी से यिफली की तरफ मुड़ के देखता है। इसके साथ ही यिफली के एक टेंटिकल सीधे उसके सीने में घुस जाता है। ये देखकर उसकी जितनी पब्लिक होती है वो सब के सब जोरों चिल्लाना शुरू कर देती है। सब जगह पर अफरा तफरी मच जाती है। इसी टाइम पर उस जगह पर जितने भी गार्ड्स होते हैं ये सब के सब जोरों चिल्लाना शुरू कर देते हैं, जल्दी से उनको छोड़िए, वेंग के ऊपर जो तुमने अटैक करने की कोशिश की है इसकी तुम्हें सजा मिलेगी। इसके जवाब में ये फिली एक छोटी चुटकी बजाता है। उसके साथ करने के साथ ही उसके हाथ में से एक फ्लेम थ्रो निकलती है, जिसके साथ ही वो गार्ड काफी दूर जाकर गिर जाते हैं और उन गार्ड्स को ये एहसास भी जाता है कि उनके बस की नहीं है इस यिफली से फाइट करने की, इसलिए वो जल्दी से और भी गार्ड्स को इसके बुलाने लगता है। जिस देर में सही प्रोसेस चल रही होती है, ये फिली इस बंदे वेंगमाजी की पूरी से बैंड बजा देता है। वेंगमाजी डरते हुए यिफली से पूछता है, तुम कौन हो, तुमने मुझे इस तरह से पकड़ा क्यों है, मुझे जाने दो। यिफली कहता है, मैं घोल्स का राजा हूँ और इसके अलावा तुम शीजुन को जानते ही होंगे, उसका मैं एक्स बॉयफ्रेंड हूँ। यिफली के इतना कहने के साथ ही वेंगमाजी बहुत बुरी तरह डर जाता है। उसे ऐसा डरा देखकर वही कहता है, तुम्हारे चेहरे की ये शक्ल देखकर मुझे तरह से पता चल रहा है तुमने क्या क्या किया है और इसके अलावा अब तक तुम्हें पता चल चुका होगा मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ और तुम्हारे साथ में अब मैं क्या करने वाला हूँ। वेंगमाजी कहता है, तुम मुझे अच्छी तरह से नहीं जानते, मैं बहुत ज़्यादा अमीर हूँ, तुम्हें मुझसे जो कुछ भी चाहिए वो मैं तुम्हें दे दूंगा, मुझे बस जिंदा छोड़ दो। शिजुन के साथ में जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ मैं करना नहीं चाहता था, लेकिन ये सब कुछ फिर भी करना पड़ा, प्लीज मुझे जाने दो। इसके बदले में मैं तुम्हें एकदम इक्विवेलेंट कंपनसेट दे सकता हूँ, तुम्हें जितनी भी लड़कियां चाहिए वो सारी सारी तुम्हें मिल जाएगी, इसके अलावा मैं तुम्हें पैसे भी दे दूंगा। यिफली कहता है, ये सब कुछ मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन शिजुन को वापस ले आओ, अगर तुम ऐसा कर देते हो तो तुम्हें जो कुछ चाहिए वो मैं तुम्हें ला के दूंगा। ये सुनने के साथ ही वेंगमाजी के पास में अब कहने के लिए कुछ भी नहीं होता, वो एकदम चुप हो जाता है। इसी के साथ ये फिली अपने साइड टेंटिकल से वेंगमाजी की बॉडी के ऊपर एक जोर से अटैक कर देता है और जैसे कि उसने कहा था कि वो वेंगमाजी को बहुत बुरी तरह टॉर्चर करेगा, बिल्कुल उसी तरीके से उसे मारता है। पहले उसके दोनों पांव काट देता है और फिर उसकी बॉडी के ऊपर धीरे धीरे छोटे छोटे इंपैक्ट करता है जब तक उसकी बॉडी के अंदर से आखिरी खून की बूंद नहीं टपक जाती। इस दर्द के अंदर वेंगमाजी लगातार बहुत जोर से चिल्ला रहा होता है, किसी को मदद के लिए बुलाने की कोशिश करता है। उसकी ये दर्द की चीखें बहुत दूर दूर तक सुनाई देती है। यिफली कहता है, तुम्हें यहाँ पर कोई भी बचाने के लिए नहीं आएगा, मैं अभी तुम्हें काफी बुरी तरह टॉर्चर करूंगा, अभी भी तुम्हारी बॉडी के अंदर कई सारे पार्ट बाकी है जो कि तुम्हें मरने नहीं देंगे, लेकिन तुम्हें बुरी तरह टॉर्चर करेंगे।
तुम्हारी बॉडी के अंदर हर एक जगह पर दर्द होगा। जब मैं इस सिचुएशन में पहुंच जाऊंगा, मेरे पास में तुम्हें टॉर्चर करने के लिए कुछ नया नहीं बचेगा, तभी मैं तुम्हें मारूंगा। इसी तरीके से यीफली की प्रोसेस और भी तेजी से आगे बढ़ने लगती है। तभी ये दो बंदे इस जगह पहुंच जाते हैं। ये दोनों इस जगह के मेन सिक्योरिटी गार्ड है और यहाँ पहुंचने पर इनका सामना यीफली से नहीं बल्कि शेन से होता है, जिसने स्केलेटन क्राउन का आर्मर पहन रखा है। असल में ये दोनों बंदे शेन के साथ में काम करते हैं, शेन के काफी अच्छे दोस्त हैं, लेकिन क्योंकि यीफली ने इस टाइम पर एक गवर्नमेंट प्लेस पर अटैक किया है, इसलिए ये दोनों बंदे किसी भी तरीके से यीफली को यहाँ पर आके रोकना चाहते हैं, क्योंकि यीफली जो कुछ भी कर रहा है वो पूरी तरह से इनलीगल है। इन दोनों में से एक बंदा ली डोंग जब यहाँ पर स्केलेटन क्राउन को देखता है तो उसे कहने लगता है, हमेशा तुम स्क्रीन के पीछे ही रहते हो, कभी भी असली दुनिया में सामने नहीं आते, तो अब तुम यहाँ पर क्यों आए हो? स्केलेटन क्राउन कहता है, मेरा दोस्त यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम कर रहा है, वो एक बहुत बड़े कमीने को उसकी योग्य सजा देने वाला है और मैं यहाँ पर उसे सपोर्ट कर रहा हूँ, किसी को भी उसे रोकने नहीं दूंगा, जो भी यहाँ पर आएगा उसे मेरा सामना करना होगा। लीडोंग कहता है, तुम जानते हो ना तुम यहाँ पर किसे रोकने की कोशिश कर रहे हो, हमें रोकने का मतलब है इस सिटी की गवर्नमेंट से पंगा लेना, और इसके अलावा तुम्हारा वो दोस्त जिसे मारने की कोशिश कर रहा है वो इस सिटी की नाइन मेन फैमिलीज में से किसी एक फैमिली से बिलोंग करता है। इस सब के बाद में तुम दोनों की हालत बहुत बुरी तरह से खराब होने वाली है। शेन कहता है, मुझे इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं जो करने आया हूँ वही करूंगा। शेन के इतना कहने के साथ ही जैंग जोंग, जो कि शेन का एक काफी अच्छा दोस्त रह चुका है, जी यहाँ पर अपनी स्मार्टनेस दिखाते हुए कहने लगता है, मैं समझ चुका हूँ तुम असल में स्केलेटन क्राउन हुई नहीं। जब भी स्क्रीन के ऊपर स्केलेटन क्राउन दिखाई देता था मैंने उसकी आवाज को अच्छे से सुना है, तुम्हारी आवाज एकदम अलग है। यहाँ पर शेन को भी ये बात पता होती है वो जैंग जोंग को किसी तरह धोखा नहीं दे सकता, इसलिए उसके सामने इस बात को एक्सेप्ट कर लेता है। वो उसे कहता है, हाँ तुम ठीक कह रहे हो, मैं वो नहीं हूँ, मैं स्केलेटन क्राउन का एक साथी हूँ। असल में इस वर्ल्ड के अंदर मेरे जैसे चार स्केलेटन क्राउन और एग्जिस्ट करते हैं और हम पांचों कभी भी साथ में नहीं आते। अगर किसी टाइम पर इस वर्ल्ड ने हम पांचों को साथ में देख लिया तो इसका मतलब इस वर्ल्ड का डिस्ट्रक्शन बहुत ही करीब आ चुका है। जिस भी दिन ऐसा होगा उस दिन तुम्हें कुछ खास दिखाई देगा। यही सब बकवास करते हुए शेन किस तरीके से इन दोनों का टाइम वेस्ट करने की कोशिश करता है, क्योंकि वो बेकार में अपनी दोस्ती से फाइट नहीं करना चाहता। शेन की इन्हीं बातों से परेशान होकर लिडोंग बहुत ही गुस्से में उसे कहने लगता है, अपनी बकवास बंद करो, हम यहाँ पर टाइम वेस्ट करने के लिए नहीं आए, हमारा बहुत इंपॉर्टेंट काम है। तुमने यहाँ पर हमें रोककर फ्री फेडरेशन के नियमों को तोड़ा है, इसलिए अब हम तुम पर भी अटैक कर सकते हैं। शेन कहता है, ये इसका मतलब अब मेरे पास में ज्यादा टाइम नहीं है। मैंने पहले सोचा था तुम दोनों से फाइट नहीं करनी पड़ेगी, लेकिन अब फाइट करनी पड़ रही है। चलो अब देख लेते हैं इस सिटी के अंदर जो कुछ ताकतवर लोग हैं उनकी पावर कितनी ज्यादा है। गार्ड्स जल्दी से आगे बढ़ो, मेरे सामने अपनी पावर को प्रूफ करो। ये कहते शेन अपने हाथों के अंदर दो वेपन्स को ले आता है। ये कुछ खास शानदार वेपन नहीं है, बस ये दोनों इतने खतरनाक है कि मॉन्स्टर्स के ऊपर अगर सीधे से यूज किया जाए तो मॉन्स्टर्स की एक बहुत बड़ी सेना खत्म हो सकती है। यहाँ से हम वापस से यीफली के साइड का सीन देखते हैं। यीफली अभी भी वेंग मेंगजी को टॉर्चर करने में लगा हुआ है। वो उसे कहने लगता है, तुमने उसकी इंसल्ट क्यों की, तुमने उसे मारा क्यों? केवल इसलिए क्योंकि तुम इस सिटी की नाइन फैमिलीज में से एक फैमिली से बिलोंग करते हो। इसका मतलब ये नहीं तुम किसी के साथ में भी किसी भी तरह का बिहेव कर सकते हो।
ये कहते हुए फिली वेंग मैंगजी के पैरों के ऊपर अपने टेंटिकल से लगातार अटैक करता जाता है। उसकी दर्द भरी चीखें एक भी सेकंड के लिए रुकती नहीं है। यूफिली कहता है हाँ ऐसे चीखते रहो, तुम्हारी ये चीखें ज़रूर से शीजुन तक पहुँच रही होगी, उसे ज़रूर से काफ़ी अच्छा लगेगा और उसके बाद में ज़रूर से मुझे भी अच्छा लगेगा, मुझे शांति मिलेगी। मैंगजी कहता है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं यहाँ पर अपनी गलती एक्सेप्ट करता हूँ और लीगल तौर पर उन गलतियों गुनाहों को अपने ऊपर लेकर जेल जाने के लिए भी तैयार हूँ। ऑफिशियली गॉड ऑफ़ जस्टिस मुझे जो भी सजा देगी उसे मैं एक्सेप्ट कर लूँगा। यीफिली कहता है, नहीं ऐसा नहीं होगा, तुम्हें जो भी सजा मिलेगी वो सारी सारी तुम्हें मैं ही दूँगा, तुम्हें माफ़ी तो मांगनी चाहिए क्योंकि तुम्हारी इस माफ़ी के बाद में तुम्हारी मौत अब आसान हो जाएगी। ये कहते हुए फिली अपने टेंटिकल यूज करके वेंग मैंगजी को उसे गर्दन से पकड़ उठा लेता है, वह में लटका देता है। इसके बाद में वेंग मैंगजी खुद को आखिरी बार बचाने की कोशिश करता है। उससे कहता है, अगर तुमने यह मुझे मार दिया तो वेंग फैमिली तुम्हारे पीछे लग जाएगी। यहाँ पर सबने तुम्हें मेरे साथ में ऐसी हरकत करते हुए देख लिया है, इसलिए अब के बाद में तुम जहाँ कहीं भी दिखाई दोगे वहीं पर तुम पर अटैक हो जाएगा और वहाँ पर तुम मार दिए जाओगे। अब न केवल तुम मरोगे बल्कि तुम्हारी पूरी फैमिली खत्म हो जाएगी। तुम जिस किसी को चाहते होंगे वो सभी सब मारे जाएँगे। यीफली कहता है, यकीन मानो तुम किसी को भी नहीं मार पाओगे, किसी को भी अगर मुझ पर अटैक करना हो तो वो अटैक करने के लिए आ सकता है, मैं इंतजार कर रहा हूँ। ये कहते हुए यीफली अपना आखिरी अटैक करता है। वो जल्दी से मैंगजी के सीने के अंदर अपना हाथ डालकर उसके हार्ट को उसकी बॉडी से बाहर निकाल लेता है और इसी टाइम पर अपने सारे टेंटिकल्स उसके सर में घुसा देता है। इसी के साथ ही उसे इतने लंबे चल रहे इस टॉर्चर से मुक्ति मिल जाती है, वो शांत हो जाता है। ये सब कुछ करने के बावजूद भी यीफली को कुछ का सुकून नहीं मिलता। वो जल्दी से अपने टेंटिकल्स को अपनी बॉडी के अंदर लेने के बाद में खुद को खुश महसूस करने की कोशिश करता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो लगातार अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में सोचता है जिसमें उसने उसे वादा किया था कि वो हर तरीके से उसे प्रोटेक्ट करेगा, लेकिन इस चीज के अंदर वो कामयाब नहीं हो पाया। तभी जस्टिस उसके पहुँच जाती है और यीफली से कहने लगती है, जल्दी से यहाँ से निकलो, तुमने यहाँ पर जो कांड किया है उसका असर गु कुंशन को भी दिखाई दे रहा है। वो वहाँ पर अकेला उन दो बंदों से फाइट कर रहा है, वो दोनों ही काफी ताकतवर है। ये फाइट तब तक चलती रहेगी जब तक तुम यहाँ से चले नहीं जाते। यीफली कहता है, वहाँ पर वो दो और गु कुंशन अकेला, फिर जाकर उसकी मदद करनी चाहिए। जस्टिस कहती है, नहीं तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है उसे, वो तो वहाँ पर उन दोनों के साथ में खेल रहा है, बड़ी आसानी से उन्हें रोक के रखे हुए है, वो उन दोनों को मारना नहीं चाहता है, इस वजह से तुम्हें यहाँ से जाने के लिए कह रहा है ताकि ये फाइट खत्म हो सके। ये सुनकर यीफली मान जाता है और तेजी से उसके से निकल जाता है। यहाँ से हम दूसरी तरफ इस फाइट का सीन देखते हैं जहाँ पर गु कुंशन अकेला इन दो बंदों से फाइट कर रहा है, लेकिन ये फाइट पूरी तरह से बचकानी फाइट है। ये दोनों ही हर तरीके से शेन के ऊपर अटैक कर रहे हैं, कई सारे ओरास को शेन के ऊपर फायर कर रहे हैं, लेकिन शेन हर बार अटैक को डॉच कर रहा है या फिर अपनी स्वॉर्ड से अटैक्स को ब्लॉक कर रहा है। आखिरी में शेन एक अटैक करने की डिसाइड करता है। वो तेजी से भागकर लीडोंग के पीछे की साइड में आता है और उसके ऊपर अपनी तलवार से एक अटैक कर देता है, जिससे उस जगह पर एक छोटा धमाका होता है जिससे लीडोंग मरता तो नहीं है, लेकिन कुछ सेकंड के लिए ये फाइट रुक जाती है। तभी शेन को थोड़ी दूरी पर एक सिग्नल दिखाई देता है। ये सिग्नल है कि ये फिली यहाँ से निकल चुका है और अब उसे भी यहाँ से निकल लेना चाहिए। इसे देखने के साथ ही शेन भी यहाँ से निकलने के लिए तैयार हो जाता है। तभी जैंग को भी ये सब समझ में आ जाता है। वो जल्दी से शेन से पूछता है, एक मिनट रुको, तुम हो कौन, ये तो बता के जाओ। तुमने जिस तरीके से हम दोनों से फाइट की वो बहुत ही शानदार था, तुम्हारा cultivation लेवल काफी ज्यादा हाई है, मुझे बताओ तुम कहाँ से आए हो। शेन कहता है, तुम्हारा ये सवाल काफी शानदार है, मैं इसका जवाब तो नहीं दे सकता, लेकिन इसकी जगह पर तुम्हें कुछ और दे सकता हूँ। मैं जैसे आया हूँ, ये बुक उसी जगह से बिलोंग करती है। अगर ये तुम्हारे पास में होगी तो तुम्हारी पावर थोड़ी बढ़ सकती है। इसके अंदर से cultivation स्किल सीखकर खुद की पावर को बढ़ाना और उसके बाद में मेरे लेवल पर पहुंचने के बाद में अपने आप ही मुझसे सब कुछ जान लेना। ये कहते शेन इस बुक को जैंग की तरफ फेंक देता है। जैंग उसे पकड़कर जल्दी से खोल के देखता है और काफी चौंक जाता है। इसके अंदर काफी शानदार सी मार्शल आर्ट की स्किल्स है। इसे देखकर वो वापस शेन की तरफ देखता है और उसे कहने लगता है, तुम क्या कर रहे हो? तुम जानते भी हो कि मार्शल आर्ट स्किल हमारे वर्ल्ड से बिलोंग भी नहीं करती है। ये काफी शानदार है। क्या तुम ऐसे ही ये मुझे देने के लिए तैयार हो? शेन कहता है, नहीं, मैं तुम्हें ऐसे नहीं दे रहा हूँ। तुम काफी ईमानदार हो। तुम्हारे बारे में मैं काफी कुछ जानता हूँ। जनरल, इस वर्ल्ड को तुम जैसे लोगों की जरूरत है। अब जल्दी से इस स्किल को सीखो और खुद को ताकतवर बनाओ। ये कहते शेन अपने सूट का जैकपेट ऑन करके तेजी से यहाँ से उड़ जाता है। नीचे खड़ा हुआ जैंग अभी भी शेन को जाता हुआ देखकर ये सोच रहा होता है, ये बंदा था कौन? थोड़ा जाना पहचाना सा लग रहा था। यहाँ से हम वापस से इस कब्रिस्तान का सीन देखते हैं, जहाँ पर यीफिली पहले पहुंच चुका है। वो यहाँ पर एक जगह पर एक पेड़ लगाने लगता है और फिर अपनी एक्स गर्लफ्रेंड शिजुन से कहने लगता है, शिजुन, मैंने तुम्हारा बदला ले लिया है। वो बंदा मारा गया है जिसने तुम्हें मारा। उस कमीने को उसी गलतियों की बहुत बुरी सजा मिली है। इसी समय शेन भी इस जगह पहुंच जाता है। वो कहने लगता है, क्या तुम कामयाब हुए? तुम्हें उसकी बात सुनाई दे रही है? यीफिली कहता है, नहीं, अभी कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा। लगता है अभी भी मेरी हियरिंग की आवाज़ वापस से फेज सेवन पे नहीं पहुंची है। इसे पहुंचने में अभी बहुत टाइम लगेगा। मैं दोबारा से उसके बाद सुन भी पाऊंगा या फिर नहीं, मुझे ये भी नहीं पता। शिन कहता है, क्या सेवन पे फेज से पहुंचने के बाद में तुम्हें केवल अपनी गर्लफ्रेंड की आवाज़ सुनाई देती है, तुम्हें और कुछ सुनाई नहीं दिया? यीफिली कहता है, सुनाई तो बहुत कुछ दिया था, लेकिन मैंने एक जगह कॉन्सेंट्रेट कर कर केवल उसी की आवाज़ को सुनने की कोशिश की और बाकी सबको पूरी तरह से इग्नोर किया। शिन कहता है, जो बाकी की आवाज़ें थी वो किस तरीके की थी, क्या तुम उन्हें आइडेंटिफाई कर पाए? यीफिली कहता है, मैंने अभी तो कहा, मैंने सभी आवाज़ों को इग्नोर किया था। वो सारी आवाज़ें मुझे इतनी कम सुनाई देती थी कि मुझे कभी भी उनसे आइडेंटिफाई करने का टाइम भी नहीं मिला। शिन कहता है, वैसे मेरे पास में एक सवाल है। हमें पता चला है शीजुन को किसी ने मारा था और इसके अलावा उसकी फैमिली के अंदर भी सभी लोग मारे जा चुके हैं। इसके बावजूद भी उसकी सोल इस जगह पर कैसे आई, जबकि हमारी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से उसे जिस जगह मारा गया था वो जगह यहाँ से काफी ज्यादा दूर है। यीफिली कहता है, तुम कहना क्या चाहते हो? शिन कहता है, मैं कुछ नहीं कहना चाहता, मेरे पास में बस कुछ सवाल है, उनके जवाब चाहता हूँ। फिलहाल मेरे पास में कुछ जरूरी काम है, मैं चलता हूँ। जगह तो शेन यहाँ जाने लगता है। यहाँ से हम एक डेजर्ट एरिया का सीन देखते हैं जहाँ पर दूर दूर तक कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पर शेन अकेला है और यहाँ पर वो अपनी ट्रिब्यूशन की प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए आया है। बेसिकली वो यहाँ पर अपना cultivation करना चाहता है और इसके अलावा वो cultivation के साथ में अपनी कुछ cultivation स्किल्स का भी यूज करेगा। इसी वजह से वो नहीं चाहता उसके आसपास ज्यादा लोग हो जिन्हें इससे चोट लग सके। जैसे शोन इस जगह पर अपनी ट्रिब्यूशन टेक्निक का यूज करता है, इस जगह पर किसी बिजली गिरने लगती है जिसकी शेन को पूरी तरह से उम्मीद होती है, क्योंकि ये थंडर ट्रिब्यूशन है। पहली बिजली गिरने के बाद में शेन तेजी से इसकी स्पीड को ज़्यादा बढ़ा जाता है और तेजी से उस पूरी जगह पर ट्रिब्यूशन करने लगता है। बिजली लगातार उधर से उधर गिरती रहती है। काफी देर तक किसे कुछ करने के बाद में जब शेन को एक काफी अच्छी कामयाबी मिल जाती है, वो अच्छे खासे लेवल पर पहुंच जाता है। इसके बाद में वो कुछ सेकंड के लिए रुकता है, तभी गॉडेस जस्टिस उसके पास में आती है और कहने लगती है, जैसा कि तुमने कहा था, वो रेन जो कि इस पूरे वर्ल्ड में चल रही है वो एकदम रुकने वाली है। बल्कि मुझे पता चला है वो कई जगहों पे तो रुक भी गई है और बाकी जगहों पर एकदम एंड पर है। असल में इस सीरीज के पिछले सीजन के अंदर जब शेन इस वर्ल्ड के अंदर आया था तो पूरे वर्ल्ड के अंदर एक बहुत ही खतरनाक सी बारिश चल रही थी और शेन का कहना था इस बारिश जब तक हो रही है तब तक तो ये वर्ल्ड सेफ रहेगा, लेकिन जैसे ही ये बारिश खत्म होगी उसी टाइम पर कैसे इफेक्ट दिखाई देने लगेंगे। इसलिए शेन ने गॉडेस ऑफ जस्टिस के ऊपर इस बारिश के ऊपर पूरी तरह नजर रखने के लिए कहा था। और अब जब ये बारिश रुक चुकी है तब शेन काफी ज्यादा परेशान हो जाता है, क्योंकि उसे पता है बारिश रुकने के साथ ही अब मॉन्स्टर अटैक शुरू होने वाला है। ये पता चलने के साथ ही शेन दोबारा से अपनी ट्रिब्यूशन की प्रोसेस शुरू कर देता है और अब की पूरा प्रोसेस पहले से ज़्यादा तेज होती है क्योंकि उसके पास में टाइम बहुत काफी कम है। लगभग एक दिन तक कल्टीवेशन करने के बाद में शेन को फाइनली इसे तक कामयाबी मिल जाती है। उसका ठंडा ट्रिब्यूशन पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है। इससे उसका लेवल अप नहीं हुआ है, लेकिन उसके पास में एक काफी बड़ी कल्टीवेशन की स्किल आ गई है जिससे वो मैसिव डिस्ट्रक्शन कर सकता है। इस सारी प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद में शेन को याद आता है कि उसके पास में एक स्वॉर्ड है जो कि बहुत बुरी तरह डैमेज है और इसके अलावा इस स्वॉर्ड के अंदर एक स्पिरिट भी है जिससे शेन ने वादा किया था कि जैसे ही उसका मिशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में वो स्वॉर्ड को रिपेयर करेगा। जैसे शेन को ये चीज याद आती है वो तुरंत ही इस स्वॉर्ड की रिपेयरिंग काम में लग जाता है। यहाँ से हम शेन को उसके स्पेसशिप के अंदर देखते हैं जहाँ पर उसकी प्रोसेस शुरू हो चुकी है। इस स्वॉर्ड को ठीक करने के लिए शेन ने अपने कई सारे कॉन्ट्रीब्यूशन पॉइंट खर्च कर दिए हैं, लेकिन अभी भी ये स्वॉर्ड ठीक होने के लिए तैयार नहीं है। इसके बाद में शेन को पता चलता है इसे ठीक करने के लिए उसे काफी सारे रिसोर्स की जरूरत है। एक एक करके वो किसी रिसोर्स के नाम लेता है और फिर जस्टिस से पूछता है कि ये सारी चीजें उसे कहाँ से मिल सकती है। जस्टिस कहती है ये सारी चीजें तो तुम्हें केवल एक ही जगह मिल सकती है जो कि है फॉक्सी एम्पायर। ये नाम सुनने के साथ ही शेन परेशान हो जाता है क्योंकि फॉक्सी एम्पायर से उसे बहुत ही अलग रिलेशन है। इस एम्पायर का राजा शेन का एक बहुत बड़ा फैन है। इसने शेन से एक बार एक वादा किया था कि शेन कभी भी इसकी सिटी के अंदर आ सकता है, लेकिन फिर भी शेन कभी भी इसकी सिटी के अंदर जाना नहीं चाहता। इसी वजह से वो जस्टिस से पूछता है कि इसके अलावा भी और कोई जगह है जहाँ पर हमें ये मिल जाए। ये सुनकर जस्टिस थोड़ा बहुत सर्च करती है और फिर कहने लगती है तुम्हारी किस्मत काफी ज्यादा अच्छी चल रही है। हाल ही में एक वॉरशिप शुरू हुई है जिसके अंदर कुछ टाइम से एक सीरीज चल रही है जिसके अंदर कई सारे क्रिस्टल कोर्स को बेचा जा रहा है। हो सकता है वहाँ पर तुम्हें भी कुछ शानदार से मिल जाए, मुझे तो लगता है वहाँ पर तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। शिन कहता है ये तो काफी ठीक रहेगा, मैं यहीं पे जाने वाला हूँ, मुझे जल्दी से इसकी जितनी भी डिटेल है उस साइट से निकाल के दे दीजिए। ये सुनकर गॉडेस ऑफ जस्टिस अपने काम पर लग जाती है। तभी उसके पास में एक स्पेशल इन्फॉर्मेशन आती है कि एक नेवी कमांडर के पास में एक स्पेशल टेक्नोलॉजी आई है जिसकी मदद से वो स्पेस होल्स को क्रिएट कर सकता है। ये पता चलने के साथ ही शेन गॉडेस ऑफ जस्टिस को इसके ऊपर भी नजर रखने के लिए कह देता है। तभी उस जगह पर एक कॉल आता है, ये कॉल है येंग हाओ का, जो कि कॉल के उठने के साथ ही शेन को गुस्सा करते हुए उसे कहने लगता है ये सब मैं क्या सुन रहा हूँ। एक घोल ने पार्लियामेंट के ऊपर अटैक करके एक बंदे को बहुत बुरी तरह से मार दिया, वो भी सबके सामने। तुम्हें पता है ये सब कुछ लाइव टेलीविजन पे दिखाई दे रहा है। मैंने देखा ये फिल्म ने किस तरीके से उस बंदे को मार दिया। शेन कहता है बिल्कुल चिंता की बात नहीं है, हमने सब कुछ पूरी तरह सॉर्ट कर लिया है। उन्हें केवल थोड़ा बहुत ये फिल्म के बारे में पता है, इसके अलावा वो किसी के बारे में नहीं जानते, इसलिए हम पर किसी तरह कोई अटैक नहीं होने वाला और ये फिल्म को हम संभाल लेंगे। और इसके अलावा मुझे तुम पर भी यकीन है, तुम सब कुछ संभाल ही सकते हो, तुम तो असिस्टेंट के लीडर हो, तुमसे ये छोटे मोटे असिस्टेंट कब तक छुप पाएंगे।
जिंगाओ कहता है, तुम हमेशा मुझे मना ही लेते हो, तुम्हें पता है मैं कितना ज़्यादा गुस्से में था और मैं कितने सारी लाइनें सोच के आया था कि किस किस तरीके से तुम पर गुस्सा करूंगा, लेकिन अब तो तुम पर गुस्सा होने का मन नहीं कर रहा। तुमने जितने अच्छे तरीके से मेरी तारीफ की है, अब तो इसी के बदले में मुझे अपना सारा गुस्सा शांत करना होगा। शिन कहता है, वैसे अभी हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ अपने आप ही ठीक हो जाएगा। जब ये सब कुछ शांत हो जाएगा उसके बाद में हम अगली चाल खेलेंगे। ये कहते शेन उस कॉल को काट देता है। इसके बाद में वो गॉडेस ऑफ जस्टिस से पूछता है, गॉडेस ऑफ जस्टिस मुझे पता चला है आप फेस की चेंजिंग के ऊपर कुछ काम कर रही थी, पहले जब आपने यूज किया था तभी केवल कुछ टाइम के लिए था, क्या अब ये पूरी तरह से रेडी हो चुका है? जस्टिस कहती है काफी अच्छी प्रोग्रेस हुई है, लेकिन ये इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि तुम किस तरह का चेहरा बनाना चाहते हो। ये सुनकर शेन अपनी मशीन को एक्टिवेट करता है जिसके अंदर से क्यू येन का चेहरा दिखाई देने लगता है। इसे देखकर जस्टिस कहने लगती है, हाँ काम हो जाएगा, इसे तो हम बना ही सकते हैं। वैसे ये बंदा है कौन? इस बंदे ने जिस तरह कपड़े पहने हुए हैं इसे देखकर ऐसा लग रहा है ये हमारे वर्ल्ड से बिलोंग भी नहीं करता। इसकी बॉडी भी काफी ज्यादा अलग सी लग रही है। इस फोटो को ठीक तरह से मैं स्कैन कर सकती हूँ, हम जल्द ही इसके चेहरे के ऊपर काम कर देंगे। ये सुनकर शिन सोचता है यानी कि अब टाइम हो चुका है वापस से cultivation वर्ल्ड के अंदर जाने का।